चलिए आज हम देखेंगे क्लास टेन का NCERT biology chapter number seven, जिसका नाम है नियंत्रण एवं समन्वय, यानी control and coordination. इसके बारे में हम पढ़ेंगे, लेकिन यहाँ पे इसका अर्थ समझ लेते हैं, नियंत्रण एवं समन्वय का अर्थ क्या होता है। इसमें जो है परिवर्तन के अनुक्रिया, यानी वातावरण के परिवर्तन के अनुक्रिया या फिर क्रिया से उत्पन्न गति का अध्ययन किया जाता है। जैसे इसमें ध्यान दीजिएगा कि कोई भी परिवर्तन होता है तो उसके उसके रिएक्शन में, उसके रिएक्शन से उत्पन्न गति का अध्ययन किया जाता है नियंत्रण एवं समन्वय में। यह भी ध्यान में रखेगा। इसमें परिवर्तन के अनुक्रिया अनुक्रिया या फिर क्रिया दोनों जो है, दोनों का अर्थ एक्शन होता है। परिवर्तन के एक्शन से उत्पन्न गति का अध्ययन करते हैं। इसमें चैप्टर प्रोग्रेस में क्या क्या पढ़ना है वह ध्यान में देते हैं। चैप्टर प्रोग्रेस, इसमें फर्स्ट टॉपिक है जंतु तंत्रिका तंत्र के बारे में। इसमें जो फर्स्ट सब टॉपिक पढ़ेंगे वह है न्यूरॉन या फिर तंत्रिका कोशिका के बारे में। सेकंड है प्रतिवर्ती क्रिया और इसमें क्या होता है, यानी प्रतिवर्ती क्रिया के परिभाषा के बारे में जानेंगे और इसमें होता क्या है यह भी हम जानेंगे। थर्ड है मानव मस्तिष्क के बारे में पढ़ेंगे। फोर है तंत्रिका तंत्र के भाग के बारे में पढ़ेंगे। सेकंड टॉपिक है इसमें पादपों में समन्वय यानी गति, समन्वय यानी गति के बारे में पढ़ेंगे। जैसे कि वृद्धि से मुक्त गति के बारे में पढ़ेंगे या फिर उद्दीपन के तत्काल अनुक्रिया के कारण गति के बारे में पढ़ेंगे। बी में है वृद्धि के कारण गति, फर्स्ट है तो वृद्धि से मुक्त गति या फिर वृद्धि के कारण गति, दो पार्ट में हम पढ़ेंगे। थर्ड है जंतुओं में हार्मोन के बारे में हम पढ़ेंगे। चलिए देखते हैं। इसमें जो फर्स्ट टॉपिक होगा वह है जंतु तंत्रिका तंत्र। फर्स्ट जो है यहाँ से देखिए, फर्स्ट टॉपिक देखिएगा, जंतु तंत्रिका तंत्र। इसमें देखिए होता क्या है, जंतु में जो नियंत्रण एवं समन्वय होता है वह तंत्रिका तंत्र के द्वारा ही किया जाता है, यह ध्यान रखिएगा। तो जंतु तंत्रिका तंत्र में फर्स्ट हम पढ़ेंगे न्यूरॉन, न्यूरॉन, न्यूरॉन के बारे में, यानी न्यूरॉन या फिर इसी को बोलते हैं, देखिए क्या, या फिर तंत्रिका कोशिका। न्यूरॉन ज़्यादा आसान रहता है, इंग्लिश वर्ड है, लेकिन याद रखिएगा न्यूरॉन के, न्यूरॉन को ही। देखिए इसका संरचना पहले हम देखते हैं। न्यूरॉन जो होता है इस प्रकार होता है, जैसे देखिए यहाँ से कुछ इस प्रकार से निकला रहता है धागा जैसा, यहाँ से भी निकला रहता है, और यहाँ से देखिए, यहाँ से जो है इस प्रकार से, इस प्रकार से इसका संरचना रहता है, यहाँ से इस प्रकार से। ओके, ध्यान रखिएगा। यहाँ जो है जैसे ये ये बाल जैसा रहता है, ये भी बाल जैसा रहता है, और ये भी बाल जैसा रहता है संरचना में। ये जो है इस प्रकार से ही रहता है, यहाँ ध्यान दीजिएगा। ये जो है ये केंद्रक होगा इसका। और यहाँ जो रहता है, यदि दूसरा कोई भी कोई भी न्यूरॉन जो रहता है तो इतना गैप छोड़ के रहता है दूसरा न्यूरॉन। तो यहाँ ध्यान दीजिएगा, ये जो है वह केंद्रक है न्यूरॉन का, और ये बाकी जितना ये शरीर है सभी शरीर को, ये चारों तरफ जितना शरीर है इसी केंद्रक को छोड़ को हम कहते हैं कोशिका, कोशिकीय, कोशिकीय काय यानी बॉडी है ये। और इसी प्रकार ये जो है देखिए, ये जो रोम जैसा दिख रहा है आपको, ये वाला रोम, ये वाला रोम, जितना भी रोम इसमें रहता है उसको कहते हैं द्रुमिका। द्रुमिका, द्रुमिका का काम क्या होता है, ये जो होता है इसका काम वह संदेश, संदेशग्राही होता है, यानी संदेश, संदेश को ग्रहण करना होता है, या फिर संदेश को, संदेश को विद्युत आवेग, आवेग में बदलना होता है। ये इसका दो कार्य होता है, संदेशग्राही और संदेश को विद्युत आवेग में बदलना। देखिएगा ये जो, ये जो एक पूर्ण जो है ये, इसको बोलते हैं एक्सॉन। एक्सॉन इंग्लिश का वर्ड है और इसको बोलते हैं तंत्री काच, यह भी ध्यान रखेगा, हिंदी में तंत्रिकाक्ष, इंग्लिश में एक्सॉन। और ये जो खाली जगह है इसको बोलते हैं सिनेप्स, सिनेप्स, यह ध्यान दीजिएगा। और यहाँ पे एक नोट करके याद रखिएगा कि एक्सॉन, एक्सॉन, एक्सॉन देखिए ये है, एक्सॉन के अंत में, एक्सॉन के अंत में जो संदेश रहता है वह तो विद्युत के रूप में आता है द्रुमिका से ही। विद्युत आवेग, विद्युत आवेग कुछ रसायन का विमोचन, विमोचन कराता है, कराता है। ये रसायन जो विमोचित होता है रसायन, ये रसायन सिनेप्स जो होता है खाली स्थान दो, दो न्यूरॉन के बीच में, सिनेप्स, सिनेप्स को भर कर अगली न्यूरॉन में भर देता है। सिनेप्स, सिनेप्स के जो खाली स्थान रहता है उसको रसायन जो रहता है वह भर देता है, और भरने से जो है अगली न्यूरॉन में विद्युत आवेग पहुंच जाता है, भर जाता है तो आवेग जो भी है वह एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन में चला जाता है, यह ध्यान में रखिएगा। और सेकेंड चीज़ इसमें हमको पढ़ना है वह है प्रतिवर्ती क्रिया, और इसमें होता क्या है, जैसे इसमें होता क्या है ध्यान दीजिएगा। प्रतिवर्ती क्रिया, प्रतिवर्ती क्रिया और इसमें क्या होता है, यानी इसका इसमें क्या होता है, कैसा काम होता है, वह भी ध्यान दीजिएगा। प्रतिवर्ती क्रिया, एक तो लिखिए यहाँ पे प्रतिवर्ती क्रिया कहते किसको है वह ध्यान दीजिए। प्रतिवर्ती क्रिया किसी घटना, लिखिएगा कि किसी घटना, घटना की अनुक्रिया, अनुक्रिया हम पीछे बताए हैं कि एक्शन, अनुक्रिया यानी एक्शन, घटना की, घटना के एक्शन के फलस्वरूप, के फल स्वरूप अचानक हुई क्रिया। कोई घटना घटा है उसके फलस्वरूप यानी एक्शन के विरुद्ध, एक्शन के चलते कोई अचानक की दूसरा क्रिया हो रहा है, यानी दूसरा क्रिया यानी रिएक्शन, इसको रिएक्शन को ही प्रतिवर्ती क्रिया कहते हैं, को ही प्रतिवर्ती क्रिया कहते हैं। यहाँ ध्यान दीजिए, किसी घटना यानी किसी घट घटना के एक्शन जो होता है, एक्शन के कारण जो रिएक्शन उत्पन्न होता है वही तो है प्रतिवर्ती क्रिया। किसी घटना के एक्शन के कारण होने वाली रिएक्शन, रिएक्शन यानी अचानक हुई परिवर्तन या अचानक हुई कोई क्रिया को ही प्रतिवर्ती क्रिया कहते हैं। जैसे कि यदि यदि आप आपको नहीं पता है कि कोई गर्म चीज़ है, उस पर यदि आप हाथ रख दीजिएगा ना तो अचानक जो है आपका जो हाथ उठ जाएगा, अपने से उठ जाता है, उसी को कहते हैं प्रतिवर्ती क्रिया। जैसे आप यदि जो है आपका आँख में कोई भी चीज़ पड़ रहा है तो आप आपका आँख के जो पुतली रहता है पलक, वह अपने आप मुना जाता है, तो यही है प्रतिवर्ती क्रिया। अब प्रतिवर्ती क्रिया में होता क्या है वह भी ध्यान दीजिएगा कि प्रतिवर्ती प्रतिवर्ती क्रिया में क्या होता है। इसमें जो है फास्ट रिएक्शन होता है। यहाँ तो अभी बोले कि फास्ट रिएक्शन होता है। क्यों होता है फास्ट रिएक्शन? क्योंकि क्योंकि प्रतिवर्ती चाप, यहाँ ध्यान दीजिएगा प्रतिवर्ती चाप क्या होता है वह भी पर, प्रतिवर्ती चाप या फिर प्रतिवर्ती पथ जो है वह प्रतिवर्ती चाप या प्रतिवर्ती पथ कहते किसको है भी ध्यान दीजिएगा कि आगत यानी आने वाले तंत्रिका और निर्गत यानी जाने वाले तंत्रिका के संबंधन पथ, जहाँ पे मिलता है दोनों पथ, वही पथ को प्रतिवर्ती चाप कहते हैं। यह भी ध्यान में रखिएगा। यानी आगत तंत्रिका और निर्गत तंत्रिका के संबंधन यानी जहाँ पे जुड़ता है दोनों, वो जहाँ पे जुड़ता है उसी पथ को ही प्रतिवर्ती चाप कहते हैं। अभी ध्यान में रखिएगा। अब यहाँ पे देखिए फास्ट रिएक्शन होता क्या है, क्या क्यों है, क्योंकि प्रतिवर्ती चाप, प्रतिवर्ती चाप जो है मस्तिष्क में, मस्तिष्क में ना होकर मेरुरज्जु, मेरुरज्जु में ही पूर्ण हो जाता है, में ही पूर्ण हो जाता है, जिससे जो है सूचना आने में जगह, उस क्षेत्र में जहाँ सूचना चाहिए वहाँ सूचना आने में कम समय लगता है और जल्दी ही वह काम हो जाता है। तो जो है फास्ट रिएक्शन होता है इसी के चलते। वह आगे चलते हैं। अगला जो है वह है मानक, मानव मस्तिष्क। थर्ड जो है वह है मानव मस्तिष्क, मानव मस्तिष्क यानी ह्यूमन माइंड। यहाँ ध्यान दीजिएगा, ये जो है मानव मस्तिष्क ये हड्डियों के बॉक्स, ये हड्डियों के बॉक्स में तरल पूर्ति, तरल पूर्ति, तरल पूर्ति गुब्बारे या फिर गुब्बारे में होता है। ओके, देखिए मानव मस्तिष्क के तीन भाग होता है मुख्य रूप से। यहाँ देखिए लिखते हैं मानव मस्तिष्क, मानव मस्तिष्क के मुख्य रूप से तीन भाग हैं। एक है अग्र मस्तिष्क, जैसे देखिए यहाँ लिखते हैं, इसको बोलते हैं अग्र मस्तिष्क, अग्र मस्तिष्क यानी फोर ब्रेन, फोर ब्रेन। और अगला, अगला आता है मध्य मस्तिष्क, मध्य मस्तिष्क, इसको बोलते हैं मिड ब्रेन। थर्ड में आता है पश्च मस्तिष्क, पश्च मस्तिष्क यानी हिंड ब्रेन, ध्यान रखिएगा। और अग्र मस्तिष्क जो है वह मुख्य रूप से दो भाग में बटा हुआ है। अग्र मस्तिष्क जो है वह मुख्य रूप से दो भाग में बटा हुआ है। एक तो है प्रमस्तिष्क, प्रमस्तिष्क इसको बोलते हैं इंग्लिश में सेरिबेरम, ध्यान रखिएगा सेरिबेरम बोलते हैं। इसका जो कार्य है सेरिबेरम का, इसका जो कार्य होता है वह भी ध्यान रखिएगा। जैसे यह जो है बुद्धिमत्ता, जितना प्राथमिक मस्तिष्क होगा उतना बुद्धिमत्ता होगा, बुद्धिमत्ता और चेतना, बुद्धिमत्ता, चेतना और जैसे स्मरण या फिर याद करने की शक्ति जो है वह प्रमस्तिष्क यानी सेरिबेरम के कारण ही होता है। स्मरण शक्ति या फिर पांचों ज्ञानेंद्रियों का संबंध, पांचों ज्ञानेंद्रियों यानी ज्ञान, ज्ञानेंद्रियों, ज्ञानेंद्रियों के संबंध से कुछ भी घटित होता है तो वह सेरिबेरम के अनुसार घटित होता है। ओके, और अगला जो इसी में अगला आता है वह है डाइन, डायनसीफेलॉन। थर्ड सेकंड इसका जो भाग है वह है डायनसी, डायनसीफेलॉन, डायनसीफेलॉन सेकेंड पार्ट है अग्र मस्तिष्क का। ये जो है आगे चलकर यह भी दो भाग में बटा है, एक तो है थैलेमस, दूसरा है हाइपोथैलेमस। हाइपोथैलेमस एक चीज याद रखिएगा कि पीयूष ग्रंथि जो रहता है मस्तिष्क में वह थैलेमस के नीचे ही रहता है, यह भी ध्यान रखिएगा। और थैलेमस जो है यह दर्द, यह दर्द, ठंडा, गर्म यानी तापमान के अनुभव करवाता है। इसी प्रकार हाइपोथैलेमस जो है वह भूख, वह भूख, प्यास या फिर, या फिर कार्बोहाइड्रेट का पाचन करता है या फिर वसा के अप, के उपचयन करवाता है, यह भी ध्यान रखेगा। भूख लगवाना करता है, प्यास लगवाना करता है, कार्बोहाइड्रेट का पाचन भी करता है यही, और वसा के भी पाचन भी यही करता है, यह भी ध्यान रखिएगा।
अब अगला जो आता है वह है मध्य मस्तिष्क। मध्य मस्तिष्क जो है यह काम करता है, यह यह देखने और सुनने की क्षमता जो है इसी में होता है, मध्य मस्तिष्क के द्वारा होता है। देखने देखने, सुनने की क्षमता की क्षमता तथा मेरु, तथा ये जो है मेरुरज्जु, तथा ये मेरुरज्जु मेरुरज्जु से जोड़ता है। मध्य मस्तिष्क जो है और मस्तिष्क को मेरुरज्जु से भी जोड़ता है और देखने और सुनने की क्षमता इसी के द्वारा होता है। और अगला जो आता है पश्च मस्तिष्क। पश्च मस्तिष्क जो है यह तीन भाग में बटा हुआ है। फर्स्ट जो है वह है अनुमस्तिष्क। अनु मस्तिष्क हिंदी में बोलते हैं, इंग्लिश में इसको बोलते हैं सेरिबेलम। सेरिबेलम, ये सेरिबेलम है और यहाँ सेरिबेरम है, ये भी ध्यान में रखिएगा। इसी प्रकार सेकंड जो है मेडुला, मेडुला। थर्ड जो है वह है पॉन्स, पॉन्स। और अनुमस्तिष्क का जो कार्य है वह ध्यान रखिएगा। अनुमस्तिष्क का कार्य एक तो है शरीर, शरीर के संतुलन बनाना या शरीर में संतुलन, संतुलन करना। सेकंड है जैसे कि संतुलन यानी चलना, दौड़ना, भागना, इसी के द्वारा होता है अनुमस्तिष्क यानी सेरिबेलम के द्वारा। और इसी प्रकार, इसी प्रकार जैसे देखिएगा अब मेडुला में आ जाते हैं, एक यही इसका उदाहरण, उदाहरण रखेगा सेरिबेलम का। मेडुला में आ जाते हैं। मेडुला में जो है सभी अनैच्छिक क्रिया होते हैं, जैसे कि हृदय धड़कना, यहाँ लिख देते हैं अनैच्छिक, अनैच्छिक क्रिया। अनैच्छिक क्रिया के अंदर क्या आता है, हृदय धड़कना, सांस लेना, रक्त दाब या फिर मूत्र या फिर वोमिटिंग, ये जो जितना है, और आहार नाल का कर्मानु कर्माकुचन, ये जितना है ये अनैच्छिक क्रिया में आता है, ध्यान रखिएगा। अब अगला जो आता है वह है पॉन्स। पॉन्स जो है यह इसका जो कार्य आता है वह आपको नहीं याद रखना है, सिर्फ आप मेडुला तक ही याद रखिए। अब अगला इसमें आता है तंत्रिका तंत्र के भाग। फोर में आता है, फोर में आता है तंत्रिका तंत्र के भाग, तंत्रिका तंत्र के भाग। इसमें दो भाग आता है, एक सी एन एस, इसको बोलते हैं सेंट्रल नर्वस सिस्टम। इसमें जो है इसका मुख्य होता है वह मस्तिष्क होता है, मस्तिष्क। एक आता है मेरुरज्जु, इसको बोलते हैं secondary nervous system S N S, ठीक है, इसको भी ध्यान में रखेगा, मेरु रज्जु। ये दोनों मिलकर तंत्रिका तंत्र बनाता है, यह भी ध्यान रखिएगा।
अब अगला टॉपिक आता है सेकेंड इसमें, वह है पाद, वह है पादपों में समन्वय, यानी पेड़ पौधा में समन्वय यानी गति, पेड़ पौधा में समन्वय या फिर गति। देखिए फर्स्ट जो इसमें आता है वह है वृद्धि से मुक्त गति। वृद्धि यानी इसमें जो है वृद्धि नहीं होता है, वृद्धि से मुक्त गति। जैसे देखिए, जैसे देखिएगा इसमें फर्स्ट जो आता है वह है मानव में, इसमें पादप के बारे में पढ़ रहे हैं लेकिन नोट करके लिखिएगा कि मानव में किस प्रकार से होता है ये। मानव में उद्दीपन, उद्दीपन के लिए तत्काल अनुक्रिया। उद्दीपन यानी कि मानव में जो है कोई घटना हो गया है तो उसके तत्काल अनुक्रिया के लिए क्या प्रक्रिया है वह देख रहे हैं। जैसे ध्यान दीजिएगा कोशिका में इसमें क्या होता है, मानव में उद्दीपन के लिए तत्काल अनुक्रिया किस प्रकार होता है वह ध्यान दीजिएगा कि मानव कोशिका में या फिर कोशिका में उपस्थित, उपस्थित विशिष्ट कुछ, कुछ विशिष्ट प्रोटीन होता है मानव कोशिका में, उसका जो है पुनः संयोजन होता है और पुनः संयोजन से जो है कोशिका के आकृति, पुनः संयोजन से कोशिका के आकृति की आकृति में बदलाव आ जाता है, में बदलाव आता है। बदलाव आने से ही, आकृति में बदलाव आने से ही जिससे कोशिका, कोशिका के ग, कोशिका में गति हो, में गति होता है। यह भी ध्यान रखिएगा कि मानव में उद्दीपन के लिए तत्काल अनुक्रिया होता क्या है। उद्दीपन यानी कि कोई भी कोई भी घटना घटा मानव में, जैसे, जैसे आप गर्म चीज़ पर हाथ रखते हैं तो ये जो है घटना घट गया आपके साथ, लेकिन उसके त-, उसके तत्काल अनुक्रिया यानी रिएक्शन आप क्या देते हैं, तुरंत हाथ हटा लेते हैं। तो ये तुरंत जो हाथ हटाएं वह होता किस प्रकार से है, देखिए कैसे होता है। कोशिका में जो रहता है, मानव कोशिका में कुछ विशिष्ट प्रोटीन रहता है, उस प्रोटीन का जो रहता है पुनः संयोजन हो जाता है तुरंत के तुरंत, बहुत फास्ट होता है पुनः संयोजन। और पुनः संयोजन जो होता है वह आकृति, कोशिका की आकृति जो है बदल देता है, जिससे जो है कोशिका आकृति बदल देता है तो गति करने जैसा, हिलने जैसा लगता है। उसी के कारण जो है तो बहुत जल्दी ही अनुक्रिया होता है। इसी प्रकार जैसे देखिए मानव में तो हम ये जान लिए, लेकिन हमको पढ़ना क्या था कि पादप में, पादप में वृद्धि से मुक्त गति या पादप में उद्दीपन के लिए तत्काल अनुक्रिया। अब पढ़ते हैं सेकंड में, ये नोट में लिखिएगा, ये जो है नोट में लिख लीजिएगा कि मानव में किस प्रकार होता है। इसी प्रकार पादप में उद्दीपन के लिए तत्काल अनुक्रिया, या फिर इसी को बोलते हैं पादप में वृद्धि से मुक्त गति। ठीक है, यहाँ पे ध्यान दीजिए, इसमें होता क्या है कि जैसे देखिए मानव में, मानव कोशिका में तो होता है प्रोटीन, लेकिन यहीं पे ध्यान दीजिएगा कि पादप कोशिका में उपस्थित जल की मात्रा, जल की मात्रा में परिवर्तन, में परिवर्तन करने से, में करके या करने से अपनी आकृति जो है, अपनी आकृति यानी कोशिका में उपस्थित जितना भी जल है उसकी मात्रा में परिवर्तित कर देती है कोशिका। तो कोशिका के जो अपनी आकृति रहती है, आकृति में बदलाव आ जाता है, अपनी आकृति में बदलाव आ जाता है, जिससे कोशिका के, जिससे कोशिका जो है गति करती है, गति करती है। यानी कोशिका के गति के कारण क्या है कि किसी प्रकार से कोशिका के आकृति बदल देना, जिससे है जो कोशिका जो है उसमें गति उत्पन्न हो जाता है। अब इसी में बी टॉपिक इसमें आता है, आता है पादप के समन्वय में। बी जो बी गति है वह पादपों में, पादपों में वृद्धि के कारण गति, वृद्धि के कारण गति। देखिएगा जैसे कि मटर के पौधा होता है, मटर के पौधा जो है या फिर कद्दू हो गया, लत्ती जितना होता है ना उतना सब मटर के पौधा जैसा, वह जो है प्रतान जैसे एक धागा जैसा गोल गोल उसमें रहता होगा, जो कि प्रतान जो है जो कि संवेदनशील है, संवेदनशील यानी सेंसिटिव है, सेंसिटिव होता है द्वारा मटर के पौधा जो है प्रतान द्वारा वृद्धि करती है, वृद्धि करती है, ना कि जड़ द्वारा, यह भी ध्यान रखिएगा। इसी प्रकार पादप में वृद्धि के कारण गति में एक आता है प्रकाश अनुवर्तन गति, ये तो आप ध्यान रखिएगा नोट में याद करके फैक्ट्स के रूप में, लेकिन फर्स्ट जो इसमें आता है वह है प्रकाश अनुवर्तन गति, प्रकाश अनुवर्तन गति। इसमें जो है ऊपरी भाग यानी प्ररोह, जैसे देखिए इसमें प्ररोह यानी ऊपरी भाग, पेड़ के ऊपरी भाग ऊपरीगामी, ऊपरीगामी यानी ऊपर की दिशा की ओर, सूर्य की प्रकाश की ओर गति करता है, ऊपरीगामी यानी ऊपर की ओर। और इसी प्रकार सेकेंड आता है वह है गुरुत्व अनुवर्तन गति, गुरुत्व अनुवर्तन गति। इसमें क्या होता है, इसमें जो है, इसमें जो है जड़, इसमें जो है जड़ अधोगामी, अधोगामी यानी नीचे की ओर गति करता है, नीचे की ओर मट्टी में धंस जाता है, अधोगामी यानी नीचे की ओर जा रहा है। अब इसी प्रकार थर्ड आता है इसमें, वह है रसायन अनुमार, रसायनुवर्तन या फिर हार्मोन अनुवर्तन गति, इसी को बोलते हैं रसायन अनुवर्तन या फिर हार्मोन, हार्मोन अनुवर्तन, हार्मोन अनुवर्तन गति। इसमें देखिए क्या होता है, इसमें जो है सबसे इम्पोर्टेंट है, एक नंबर के क्वेश्चन इससे आ सकता है, आप ध्यान में रखिएगा इसके बारे में। एक देखिए एक हार्मोन होता है, इसमें आपको जो है चार हार्मोन पढ़ना है और ध्यान में रखिएगा। एक तो है ऑक्सिन, ऑक्सिन हार्मोन, ये क्या करता है कि ये जो है प्ररोह में होता है, यानी ऊपर में होता है, पेड़ के ऊपरी भाग में होता है, प्ररोह में होता है और प्रकाश, प्रकाश के दिशा में ही बनता है। ऊपरी भाग में तो होता है, लेकिन ऊपरी भाग में जिस ओर प्रकाश पड़ता है उसी दिशा में बनता है, उसी दिशा में बनता है। ये ये क्या काम करता है, ये जो है कोशिका, ऑक्सीजन जो है वह कोशिका के लंबाई बढ़ाने में सहायक है, बढ़ाने में सहायक है या फिर सहायक होता है, यह भी ध्यान रखिएगा। अब अगला जो हार्मोन आता है वह है जिब्रेलिन। जिब्रेलिन, जिब्रेलिन काम क्या करता है, देखिए ये जो है यह तने की वृद्धि, यह तने की वृद्धि में सहायक है, में सहायक है तने की वृद्धि। और ऑक्सीजन जो है वह प्ररोह की वृद्धि में सहायक होता है, यह भी ध्यान रखिएगा। और थर्ड जो है वह है साइटोकाइनिन। साइटोकाइनिन, साइटोकाइनिन ये जानते हैं क्या है, इससे जो है कोशिका विभाजन होता है। ये जो है कोशिका विभाजन को बढ़ाता है, यह ध्यान में रखिएगा। और इसी में एक और आता है, और ये सबसे ज़्यादा जो रहता है साइटोकाइनिन, ये फल और बीज में होता है, और बीज में होता है। यह भी ध्यान रखिएगा कि साइटोकाइनिन हार्मोन जो है यह तो कोशिका विभाजन करता है, लेकिन फल और बीज में सबसे ज़्यादा होता है। जिब्रेलिन जो है तना में वृद्धि वृद्धि करता है। ऑक्सिन जो है वह प्ररोह में वृद्धि करता है। और इसी प्रकार एक और हार्मोन आता है इसमें, और ये हार्मोन जो है वृद्धि रोधक है, वह है एब्सिडिक एक एब्सिसिक एब्सिसिक अम्ल। ये जो है वृद्धि रोधक हार्मोन है, वृद्धि रोधक हार्मोन है, हार्मोन है। और इसी से एब्सिसिक अम्ल के कारण ही, यानी इसी से पत्ती का मुर, मुरझाना मुरझाना और गिरना गिरना होता है। यह भी ध्यान में रखिएगा। जैसे देखिएगा कभी-कभी जो रहता है आम के पत्ती या किसी पेड़ पौधा के पत्ती जो गिरता है वह एब्सिसिक अम्ल के कारण ही गिर पाता है, और मुरझाता है भी तो उसमें जो है एब्सिसिक अम्ल आ जाता है, इसी के कारण वह गिर जाता है या फिर मुरझा जाता है। अब अगला टॉपिक इसी में आता है कि जंतुओं में हार्मोन। थर्ड टॉपिक इसमें है, थर्ड टॉपिक देखिएगा, जंतुओं में हार्मोन, जंतुओं में हार्मोन। तो जंतुओं में मुख्य रूप से हम छः हार्मोन, मुख्य रूप से हम पांच हार्मोन पढ़ेंगे। जैसे देखिए पांच हार्मोन, एक तो है एड्री एड्रीन एड्रीनल हार्मोन, इसको बोलते हैं एड्रीलिन हार्मोन। और ये जो है कहाँ उत्पन्न होता है? ये जो है अधिवृक्क, अधिवृक्क ग्रंथि, जो किडनी रहता है, किडनी के ऊपर जो रहता है वह वहाँ पे एक अधिवृक्क रहता है, वहीं से इसका उत्पादन होता है। ये जो है इसका काम क्या है? तो हृदय धड़कन, हृदय, हृदय के धड़कन या फिर श्वसन दर, श्वसन दर, ये दोनों को बढ़ाना, को बढ़ाना या फिर पाचन तंत्र, हृदय धड़कन और श्वसन श्वसन दर बढ़ा देता है तो पाचन तंत्र एवं त्वचा, त्वचा में रुधिर, रुधिर कम जाता है, कम फ्लो होता है या फिर कम जाता है, यह भी ध्यान रखिएगा, इसी के द्वारा होता है। अब सेकेंड जो हार्मोन आता है वह है थायरॉक्सिन। थायरॉक्सिन थायरॉक्सिन हार्मोन यह कहाँ से निकलता है? तो यहाँ पे एक ध्यान दीजिएगा, गला में जो है, आप जो गला है वहाँ पे एक रहता है अवटु ग्रंथि, अवटु ग्रंथि, ग्रंथि से ही यह थायरॉक्सिन निकलता है। और ये थायरॉक्सिन जो है ये आयोडीन से बनता है, ये आयोडीन, आयोडीन से बनता है। थायरॉक्सिन हार्मोन जो है आयोडीन से बनता है। और इसका काम क्या होता है? इसका काम कार्बोहाइड्रेट या फिर प्रोटीन या फिर वसा को नियंत्रित करता है शरीर में। ये कार्बोहाइड्रेट, कार्बोहाइड्रेट, वसा या फिर प्रोटीन, या फिर प्रोटीन के नियंत्रण, नियंत्रित, नियंत्रित करता है। यह भी ध्यान में रखेगा। इसके कमी से यानी आयोडीन के कमी से गा-, गाइटर, गाइटर रोग होता है। ये, ये भी ध्यान रखिएगा कि आयोडीन, आयोडीन के कमी से, के कमी से गोइटर, इसमें जो होता है गोइटर रोग में वह फूल जाता है, गला जो होता है फूल जाता है, फूली हुई गर्दन, हुई गर्दन, गोइटर रोग होता है। आयोडीन के कमी से गोइटर रोग होता है, यह भी ध्यान रखिए। ये पॉइंट, तीन पॉइंट इसमें बताए हैं। अब अगला जो हार्मोन आता है वह है वृद्धि हार्मोन। थर्ड हार्मोन जो है वह वृद्धि हार्मोन है, लेकिन यह निकलता कहाँ से है वह भी ध्यान रखिएगा। वृद्धि हार्मोन जो है वह पीयूष ग्रंथि से निकलता है। पीयूष ग्रंथि कहाँ होता है? तो मस्तिष्क में होता है, यह भी ध्यान रखिएगा। हम मस्तिष्क में बताए हैं कि पीयूष ग्रंथि कहाँ होता है, पीछे बताए थे अभी। जैसे देखिए ये जो है इसके कारण होता क्या है कि बौनापन, वृद्धि हार्मोन के कारण बौनापन तथा लंबापन होता है। लंबापन जैसे देखिएगा कोई आदमी एकदम छोटा है और कोई आदमी, कोई आदमी एकदम तार जैसे लगभग छः फीट या सात फीट के लंबा है इंडिया में, तो वह जो है उसमें वृद्धि हार्मोन पीयूष ग्रंथि जो से जो हार्मोन निकलता है वह कम या फिर ज़्यादा हो जाता है। कम हो जाता है तो बौना हो जाता है, ज़्यादा हो जाता है लंबा हो जाता है, ठीक है। और इसी प्रकार फोर जो हार्मोन आता है वह है नर हार्मोन। हम पीछे भी अब नर हार्मोन के बारे में हम बता रहे हैं, अब अगला चैप्टर के बारे, अगला चैप्टर में भी हम नर हार्मोन के बारे में बताएंगे, जो है टेस्टोस्टेरोन, इसको बोलते हैं टेस्टोस्टेरोन। और इसी में आता है मादा हार्मोन, सेकंड में आता है मादा हार्मोन।
मादा हार्मोन ये जो है एस्ट्रोजन है, मादा हार्मोन एस्ट्रोजन को कहते हैं। और अगला जो टॉपिक है इसी में फिफ्थ, फिफ्थ हार्मोन इसमें जो है वह है इंसुलिन, इंसुलिन, इंसुलिन हार्मोन। और टेस्टोस्टेरोन हार्मोन एस्ट्रोजन कहाँ से निकलता है और हम अगला टॉपिक में, अगला चैप्टर में जाके पढ़ेंगे। इंसुलिन हार्मोन जो है वह अग्नाशय से, अग्नाशय, अग्नाशय से निकलता है और यह काम क्या करता है कि शुगर को नियंत्रित करता है बॉडी में। ये शर्करा यानी शुगर, यानी शुगर को नियंत्रित करता है, अभी ध्यान रखिएगा। तो यहाँ तक जो है आपका टॉपिक समाप्त हुआ है। अब यहाँ तक आपका जो है टॉपिक समाप्त हो गया है। और यदि ये वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिएगा वीडियो को और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। इसका पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए हम डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देंगे, वहाँ से जाके डाउनलोड कर लीजिएगा।